Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करने वाले हैं Long Term Investment और ये मार्केट में आते हुए उतार चढ़ाव जो आप देख रहे होंगे, मार्केट किस तरीके से धड़ाम हो रही है, किस तरीके से ऊपर जा रही है। लेकिन इसको देखते हुए आपके मन में जरूर क्वेश्चन आ रहा होगा, यार रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बार-बार बात होती है तो कितना इंपॉर्टेंट है ये रिस्क मैनेजमेंट। और फिर हम बार-बार एक बात और करते हैं, गोल की अंडरस्टैंडिंग की। देखिए गोल को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि गोल के बेसिस पे ही आपके रिस्क की अंडरस्टैंडिंग बैठती है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, इन सारी चीजों के ऊपर फोकस करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। अब आप एग्जाम्पल के लिए इस स्टॉक को देखिए और ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। मैं आपको क्यों ये स्टॉक लेके आया हूं, विनती ऑर्गेनिक्स से अभी कुछ दिन पहले भी हमने इसकी बात करी थी। तो देखिए कई बार मार्केट में आपको लगता है कि मार्केट एकदम नीचे आ रही है, एकदम ऊपर जा रही है, तो लेकिन अगर आपके टाइम फ्रेम्स बड़े होंगे, यानी कि गोल बहुत दूर का गोल होगा, तो आप कहोगे यार ये मार्केट की जो उतार चढ़ाव है उससे आपको डर नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि आपका जो गोल है वो गोल काफी दूर का है और आप उसके हिसाब से आपका जो रिस्क है, मैं ये कहूँगा कि वो थोड़ा डीप होता है, पोजीशन साइज कम होता है, तो जिसकी वजह से डर निकल जाता है। अब आप समझने की कोशिश कीजिए, ये जो पार्ट मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं इसकी बहुत बड़ी वैल्यू है। गोल क्लियर है तो फिर उसके हिसाब से जो आपका मैं कहूँगा, अ, एस्टिमेटेड रिस्क है वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए डर को भगाने के लिए गोल की अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे होंगे मार्केट नीचे आई, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से देखिए, ये मंथली के हिसाब से देखिए क्या रैली यहाँ पे चल रही है, अमेजिंग मैं कहूँगा। ये विनती ऑर्गेनिक्स है। लेकिन आज जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं वो है Insecticides India Limited. Insecticides India को जरा देखिए और समझने की कोशिश कीजिए, ये इसके प्रॉफिटेबिलिटी एंड लॉस को समझेंगे। अब इसके लगातार रेवेन्यू ग्रोथ को आप देख सकते हो, इस, इस स्टॉक की प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ को आप देख सकते हो। आप कहोगे यार स्टॉक तो बढ़िया है, कमी कहां पे है? देखिए ये पार्ट मैं आपको पता है क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जैसे आपने देखा एकदम एकदम जब गिरावट आती है ना, देखिए सीढ़ी चढ़ चढ़ के प्राइस ऊपर जाता है, लेकिन ऊपर 99 पे बैठा होता है वो स्नेक। अगर आपने सांप सीढ़ी खेली होगी कभी तो, तो वो जो 99 पे बैठा होता है ना, जो नीचे आती है, जो सेलिंग होती है और जो वो फियर वाला इमोशन होता है, वो एक साथ एकदम बिल्कुल आप कहोगे जज्बात बदल दिए पूरा का पूरा, ये हो क्या गया। यही यही डर, यही फीलिंग जो मैं कहूंगा कि वहां पे, इसीलिए रिस्क मैनेजमेंट Stock Market में जरूरी होता है, इसीलिए गोल की अंडरस्टैंडिंग Stock Market में बहुत जरूरी हो जाती है। तो ये चीजें सुनने में आपको ऐसा लग रहा होगा कि हाँ यार रिस्क मैनेजमेंट जरूरी है, लेकिन जब बात आती है रियल टाइम पे एग्जीक्यूशन की, तो जो झटके लगते हैं वो खा खा के है, वो खा खा के रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर लोग जाते हैं। जो इनिशियली नए नए लोग हैं वो इसके बारे में बहुत कम जानते हैं कि होता ही क्या है ये रिस्क मैनेजमेंट, क्या है ये रिस्क मैनेजमेंट। लेकिन हमेशा हमेशा आपके प्लान्स, मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा, कभी भी यही नहीं, कोई भी प्लान हो, कोई भी प्रोजेक्ट आप एग्जीक्यूट कर रहे हो, कोई भी बिजनेस आप इनिशिएट कर रहे हो, always think from that perspective, अगर ये प्लान आपका नहीं चला तो आगे क्या। अब आप कहोगे यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है, आगे क्या, आगे क्या करना है, किस तरीके से, हाँ तो वो चीज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यही Stock Market में रियल टाइम की चीजें, यही Stock Market में जो आप रियली बिजनेस में यूज करते हो तो वो Stock Market में भी वही चीजें यहाँ पे चलती हैं। और ये Insecticides India को भी समझने की कोशिश करेंगे। जैसे कि फर्टिलाइजर के स्टॉक बहुत ही इंपॉर्टेंट और लाइमलाइट में रहे हैं अब तक, और एज यूजुअल जैसे भी रिसेंटली आपने देखा होगा मद्रास फर्टिलाइजर आसमान पे पहुंच गया, दूसरा स्टॉक आसमान पे पहुंच गया, लेकिन Insecticides India को देखिए, जैसे मैंने विनती ऑर्गेनिक्स को आपको दिखाया, लेकिन इस स्टॉक को देखिए। देखिए हमेशा हम आपके लिए कोशिश करते हैं कि स्टॉक्स को बड़े टाइम फ्रेम वाइज आपके लिए लेके आए। बड़े टाइम फ्रेम वाइज जब स्टॉक को लेके आते हैं तो उनको तसल्ली से जब आप समझोगे कि यार बड़े टाइम फ्रेम में क्यों लेके आते हैं, क्योंकि हमारा जो फोकस होता है वो monthly time frame, weekly time frame. ये देखिए आप कहोगे अमेजिंग, ये रैली ऑलरेडी आ गई। अब ये देखिए rally correction all time high का, ये देखिए बिल्कुल जबरदस्त एरिया ब्रेकआउट, फिर से करेक्शन, और ये करेक्शन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए। फिर ये इस मंथ में एक बढ़िया वॉल्यूम बनाता हुआ Insecticides India और एक इंपॉर्टेंट रैली के लिए इंतजार। आप कहोगे यार ये, ये चार्ट को अगर आप देखोगे, ये मैं आपको अगर लॉग चार्ट हटा के ये लगा दूं तो आप देखिए कितना क्लीन ये चार्ट है। अब आपकी प्राइसिंग थोड़ा सा डिफरेंट हो गई है, क्यों? क्योंकि ये जो लीनियर, अभी लीनियर है, उस टाइम पे लॉगरिथम, यहाँ पे जो स्केलिंग थी वो लॉग स्केलिंग थी। अमेजिंग है कि नहीं? देखिए ये मंथली का चार्ट है और गोल को समझिए, मैं आपको इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आपके छोटे गोल्स होते हैं, मान लो मैं आपको अभी लेके चलता हूं नेचुरल गैस के पार्ट में, क्योंकि हम इसको एग्जीक्यूट करते रहते हैं, छोटे छोटे गोल्स होते हैं, आप शॉर्ट साइड में जा रहे हो, लॉन्ग साइड में जा रहे हो, बहुत जल्दी आपको निकलना होता है, उसी के हिसाब से आपका रिस्क भी होता है। अभी नेचुरल गैस का यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन, आप देखिए शॉर्ट साइड में सब कुछ नीचे आ गया तो शॉर्ट साइड की बारी। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, बॉटम्स और टॉप्स को कैच करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल इन बिटवीन आपको समझना है कि आप किस इंपल्स पे हो, किस करेक्शन पर हो, और किस तरीके की सिचुएशन हायर टाइम फ्रेम पे चल रही है, यही आपको समझना है। जैसा कि अब भाई इंसेक्टिसाइड्स में आप देख रहे हो हम किस चीज की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं इस इंपल्स के बाद, इस करेक्शन के बाद, इस इंपल्स के बाद, ये देखिए, देख रहे हैं इस पार्ट को, बस यही चीज। तो अमेजिंग आपको तभी लगेगा जब अपने रूल्स को आप फॉलो करोगे, चाहे आप इंट्राडे में स्कैल्पिंग करते हो, चाहे आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में इस तरीके की अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करने की कोशिश करते हो। आपने देखा होगा चाहे भारत डायनेमिक्स लिमिटेड हो, चाहे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड हो, कहां आसमान पे अभी पहुंचे रिसेंट में, बड़ी जबरदस्त बढ़िया वाली रैली इन्होंने दी। लेकिन जरा देखिए अभी बहुत सारे अभी होटल स्टॉक्स है जिसपे फोकस है, और उसके अलावा मैं कहूंगा देखिए फर्टिलाइजर के स्टॉक्स, पेपर के स्टॉक्स, उनके ऊपर हमने काफी डिस्कशन किया। लेकिन अब ये देखिए ये इंसेक्टिसाइड्स इंडिया, लेकिन ये जो गिरावट आती है, मैं फिर से रिपीट करूंगा, गिरावट आपने देखी होगी आती है, तो गिरावट यही नहीं हर जगह पे आती है, वो मार्केट को उसी हिसाब से मैनिपुलेट किया जाता है। अभी मैंने आपको ये नेचुरल गैस का एग्जांपल दिया, देखिए कहां से कहां पहुंच गया था, 616 के लेवल तक पहुंच गया था, और अभी देखिए बिल्कुल जबरदस्त फॉल। अब और देखिए अभी जैसे हमने कहा था ये शॉर्ट साइड में आप देखिए कितना जबरदस्त अमेजिंग वाला मूव बनता हुआ देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो चलिए वेट करते हैं जरा, यहाँ पे रोकते हैं इसको, रोक के देखिए ये नेचुरल गैस को हम रेगुलरली एग्जीक्यूट करते हैं। तो रोक के देखिए अपना जिस हिसाब से आपका टारगेट है, जैसे हमारा टारगेट एरिया ये बॉटम था तो डन हो जाता है, तो फिर डन करना है, क्लोज करना है, इसके बाद चीजें बदल सकते हैं क्योंकि बॉटम पे सपोर्ट एरिया। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपका गोल कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप इंट्राडे में हो तो भाई आपका अगर गोल कंप्लीट है तो आप निकल जाओ आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसके बाद चाहे कितना भी प्राइस ऊपर जाए या कितना भी प्राइस नीचे जाए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब मैं आपको इंसेक्टिसाइड्स इंडिया के छोटे टाइम फ्रेम की भी यहाँ पे बात करेंगे और उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। अब देखिए वीकली टाइम फ्रेम है, अब इसको समझने की कोशिश कीजिए। वीकली टाइम फ्रेम पे हम क्या कर रहे हैं, बिल्कुल इक्वल आप कहोगे इक्वल बॉटम वाली सिचुएशन। मैंने आपको हमेशा एक बात बताई है, देखिए जब इस तरीके से करेक्शन आती है तो छोटे टाइम फ्रेम पे हमें अलग-अलग तरीके की सिचुएशन मिलती है। वो कैसी सिचुएशन, इस पार्ट को अगर आप समझोगे या तो वो इस तरीके से डबल बॉटम आपको बना के देता है, या तो हल्का सा यहाँ पे डाउन होता हुआ आपको देखने को मिला मिलेगा, या फिर हल्का सा यहाँ पे आप आपको देखने को मिलेगा। तो ये अलग-अलग एक फॉर्मेशन है, आप इनको कह सकते हो डब्ल्यू फॉर्मेशन, टॉप पे आप इनको एम फॉर्मेशन कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंड करना करेक्शन के लिए। अब ये इंपॉर्टेंट एरिया में जब आ जाता है, देखिए देख रहे हो इस पार्ट को, ये इंपॉर्टेंट एरिया है, आप कहोगे यार 200 एसएमए से ऊपर है, तो सिचुएशन अब आने वाले टाइम पे और पॉजिटिव यहाँ पे देखने को मिल रही है। और मैं यही कहूंगा आपको कि आप इसको समझिए, देखिए प्राइस एक्शन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप यही नहीं, यही नहीं जैसे कि आप यहीं पे देखिए ये नेचुरल गैस में ही बिल्कुल फॉल स्टार्ट हो गया नहीं है, देखिए किस तरीके से चीजें चल रही है। तो ये आप इजीली मैं कहूंगा एग्जीक्यूट कर सकते हो, चाहे नेचुरल गैस हो, क्रूड ऑयल हो, निफ्टी हो, बैंक निफ्टी हो, अलग-अलग तरीके की चीजें आप आराम से एग्जीक्यूट कर सकते हो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ। रिस्क मैनेजमेंट अगेन हमेशा, क्योंकि जो जो एकदम से मूव आते हैं, जो सब कुछ बदल देते हैं, आपके जज्बात बदल देते हैं, सब कुछ बदल देते हैं, वो मूव बहुत खतरनाक। इसीलिए उनसे बचने के लिए रिस्क मैनेजमेंट हमेशा याद रखना, मार्केट इज डायनेमिक, ये स्टैटिक नहीं है, ये डायनेमिक है। तो डायनेमिक है तो आपका रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट होता ही होता है। चाहे लॉन्ग टर्म, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार हम लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हम यहाँ पे रिस्क को कैसे मैनेज करें। तो देखिए लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी कई बार जो करेक्शन आती है वो प्राइस वाइज नहीं, टाइम वाइज भी करेक्शन होती है। तो वो भी आपके पैसे को कई बार स्टॉक बिल्कुल ओवर वैल्यूड सिचुएशन में है, आसमान पे आपको खरीद रहे हो तो उसमें चलिए प्राइस वाइज करेक्शन नहीं आया, लेकिन टाइम वाइज अगर वो तीन चार साल होल्ड कर दे उस वहां पे सिचुएशन को, तो आप कहोगे यार ये तो पैसा फंस गया, ब्लॉक हो गया। तो again that is kind of मैं कहूंगा रिस्क मैनेजमेंट किया भैया आपको पता है प्राइस नहीं तो इसमें टाइम करेक्शन आएगी, हम पीक पे हैं, पीक पे खरीदना बहुत ज्यादा रिस्की होता है। और जनरली रिटेल, रिटेल में ये कहूंगा वो छोटा निवेशक जिसको प्राइस एक्शन की लर्निंग नहीं है, जिसको मार्केट के बारे में ज्यादा नहीं आइडिया होता, वो उन्हीं पीक्स पे फंसता है। वो कहता है भाई रैली आ गई, रैली आ गई, खरीद लो खरीद लो। जब वो यहां पे खरीदता है तो यहां पे स्मार्ट मनी का निकलने का टाइम आता है। अब इसी पर्टिकुलर स्टॉक को अगर आप देखो सात सौ आठ सौ के लेवल पे यहां पे निकलने का टाइम, और स्मार्ट मनी यहां पे अपना बेच के थोड़ा प्राइस को नीचे लाएगी और फिर बाइंग करेगी नीचे वाले एरियाज में जहां पे इंबैलेंसेस को रिमूव एंड ऑल करेगी, वहां पे बाइंग करेगी। और उसके ठीक अपोजिट, ठीक अपोजिट मैं ये कहूंगा रिटेल वाला क्या करेगा, वो उन लेवल पे बाइंग करेगा, फिर कहेगा वो फंस गया, जब वो नीचे बाइंग होगी वो कहेगा यार अब तो भाई ये तो निकलने की बारी आ गई है। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमेशा रिस्क मैनेजमेंट के बारे में सोचें, हाई प्रोबेबिलिटीज के बारे में सोचें और साथ के साथ मोमेंटम के बारे में सोचें। Thank you, thank you for watching the video.